हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो मैं चैनल देखिए आज हम यह बबल वाली डिजाइन बनाएंगे जो बहुत ही सुन्दर लगता है किसी भी स्वाटेप्राइब डाले बच्चों पर बड़ों पर देखिए कैसे बनेगा यह यह डिजाइन हमारा पीछे से शुरूर होगा बैक सा पर नहीं हुआ है कि कैसे पर श्री बता पर बना हुए उसके पहले हम में कि बनाना है है कि पांच फंदी करने हैं एक अभी तो ये तीन, ये चार और ये पांच ये देखिए ये पांच फंदा हमारा एक फंदे में पांच फंदा बन गया अब धागा पीछे करके एक फंदा में सिधा बनना है ये धाग आगे करके इस एक फंदे को पांच फंदा बनेंगे हम ये देखिया से एक, दो, तीन, चार ये देखिए पांच फंदा होगे ये धाग आगे करना है एक फंदा उटा बनना है अब यहां पर एक फंदे में पांच फंदा बनाना है हमें और एक फंदे को हमें चीधा बन लेना है पीछे से अब ये उटा पांच फंदा बनना है सभी फंदो को पर एक फंदा ये बनेंगे फिर पांच फंदा बनेंगे ऐसे करके हमें ये पुरी सलाई कम्प्लीट कर लेनी है अब हम आपको कम्प्लीट करके दिखाते हैं लेके ऐसे देखे एक फंदा के पाच फंदा करते हुए और एक फंदा सीधा बूनते हुए एक दिजाइन के पहले सलाई हमारेी नोइक हई लकला फमाहे हैं अब दूसरे सलाई हमें आध्म कंपिड होHa कि यह देखें पांच फंदा ही हमारा उल्टा बन गया एक फंदा है इसको भी नमें उल्टा बनना है इस पुरी सराइ करने उल्टा ही पनना है अभी हम आपको पुरी सलाइ बुल कर दिखाते हैं इसको पुरी सलाइ हमें उल्टा बनना है देखें फ्रंट्स हमारे डिजाइन की दूसरी सलाइ भी अब कंप्लिक होने वाली है इस अभी पुरी सलाइ को हमने उल्टा बनना है अगर हमारा डिजाइन पसंद है तो आप लाइक शेयर और कमेंस भी कीजिए इसको पुरा बुलना है सलाइ में अभी डिजाइन बना नहीं है अब अगली सलाइ में बन जाएगा यह दिखें फिर्ण से उल्टा बुनते हुए हमारी यह सलाइ पूरी कंप्लिक हो गई है अभी तीसरी सलाइ देखें कैसे बनेगा पहला फंदा हमने ऐसे उतार लिया है यह जो दिखें यह हमारा पांच फंदर जो हमारा बन रहा था रिजाइन का इसको हम पूरा एक साथ में बुन देंगे यह दिखें ऐसे अधाग आगे करके इस फंदे को हमें सीधा बुन देना है यह दिखें ऐसे यह पांच फंदों को एक साथ मुन देना है अधाग आगे करके इस चेन पर हमें एक फंदे को बुन देना है यह दिखें ऐसे यह दिखें हमारे बॉबल बनने लगे पांच फंदों को एक फंदा बुन देना है इसे करके हमें अपनी तीसरी सलाई का ब्रीट करें है डिजाइल के एक फंदा सेधा और एक फंदा उल्टा करके ऐसे बुनना है इसको सीधा बुनना है जो हमें सीधी चेन दिखाए दे लेगे इसको सीधा बुनना है अब आके पांच फंदे में एक साथ भटा दे लेगे यह दिखे ऐसे बनाती चाहिए यह देखे फंदा पांच फंदा हमारा बढ़ा हुआ था उसको भटाते हुए अर्फंदा है इससरी की तकी अमक्प्रिट होने निया देखे 5 फंदा के पांच फंदा कर दिया और अउसरी समय स्मय रजोना है और इससका परतों ग्श्यली चेना है तक उसमिदा पांच पंदों को मेसमेशन पर बढ़ा अब झाँ हम उने था दिए हुए बबल से मारे कम्प्रीट होगा है अब देखिए कैसे बनेगा अब सलाई यह वाली अब इसकी चौथी सलाई जो हो हमने पूरी सीधी बुन लेने है यह देखिए ऐसे चौथी सलाई है हमारी डिजाइन के इसके अमरे पूरा बुन लेना है यह देखिए फ्रेंस हमारी चौथी सलाई भी कम्पीट होने वाली है जिसको हमने सीधा बुनना है इसके बाद यह जो बबल हमारा बना हुआ है इसके उपर हमें नहीं बनाना है इसके उपर नहीं बनाए जाएगा इसके उपर नहीं बनाएगा इसके उपर नहीं बनाएगे जो बबल हमारा बना हुआ है देखे ऐसे अभी हमने इस फंदे पर बनाया हुआ था अब हम इस फंदे पर पांश पंदा बनेगे है एक फंदन हम ये सीथा बन लेंगे है अब इस फंद्ध पर हमने नहीं बनाये हुआ है बेबल इस भंध संद्ध कममों राइंगे पांश कर लिए इस हैं बहुत ही आसान है डिजाइन एक फंदा सीधा बुन लेंगे और एक फंदे को हमें पांच फंदा बुनना है बहुत ही जल्दी बन जाता है ये डिजाइन को रहूं जादा इसमें लगता है ये देखे ऐसे पांच फंदे हमने बुन लियो और एक फंदा हमें सीधा बुन लेना है ये देखे ऐसे बनते जाएगा ये पांच फंदा और एक फंदा करके आप इचे से इसे बनाते जाएगे सामने से इसके बाद सभी सलाहिया हमें उल्टी बुनी होंगी ये देखे पांच फंदा और एक फंदा करके हमारा बुन रहा है ये देखे बरे-बरे बबल्स बन जा रहे हैं ये करके लगे प्रश सत्यों प्रभी एता है झाली है झाली लग वरे देखे बनाते है झाली हमें चाली है झाल